हेलो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं प्रेम रेले के उपर लास्ट मेरी सीसी एने के वीडियो में एक टॉपिक मिसेंग है प्रेम रेले जिसे मैं आज कम्प्लीट करा रहे हूँ अगर आप इस पर डेटा कम्प्लीट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आई-एस-पी की हेल्प चाहिए होगी अगर आप यहाँ पर आई-एस-पी यहाँ पर जो मैं बीच में मान रही हूँ यह मान रही हूँ कि यह आई-एस-पी यह इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है यह हमें कम्प्लीट करवाएगा हमारे इन डिफरेंट लोकेशन को यह मान लिजे मेरा फॉर्स लोकेशन है लोकेशन वन यह मेरी लोकेशन टू है और यह लोकेशन ट्री है तो आई-एस-पी जब इसे कम्प्लीट कराना चाहता है तो हमारे पास तीन आप्शन वो प्रोवाइड करेगा इन तीन लोकेशन को कम्प्लीट करने के लिए सबसे पहले वो 24 x 7 की up line के लिए बात करेगा यानि जिसको हम कहते हैं dedicated line, dedicated line का मतलब है कि उन दो locations के बीच में एक line reserve कर देगा, 24 x 7 पूरे दिन के लिए आप चाहे data communicate कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसका एक fix rent होगा, जो month last में आपको देना पड़ेगा, तो एक large scale पर अगर आपकी company है और data communication करना चाहती है, तो dedicated line suitable होगी, otherwise यह suitable नहीं होगी क्योंकि यह हमारे लिए costly बहुत होगी, दूसरा हमारा option जो देता है, वो है dial up connection, old version है, slope गाम करता था, जो telephone lines के थूरू हम communication करते हैं, उसको हम dial up connections कहते हैं, यह old version है, तीसरा है हमारा packet switching, packet switching में actually जो frame relay है, वो frame relay आपको देता है, packet switching का option, और लेकिन यह भी आपका packet switching भी old version है, इस पर नया development हो चुका, आप MPLS काम कर रहा है, बगर पर हम frame relay packet switching कैसे होती थी, यह देखेंगे, फिर हम MPLS आपको already topic मिला हुआ है, अगर आप value added services में जाके देखें, तो MPLS मैंने आपको परार रखा है, तो frame relay कैसे काम करता है, हम इसके उपर बात करेंगे, packet switching के अंदर frame relay, क्यों यह suitable है, क्योंकि सिर्फ उतना pay करना पड़ता है, जितना आप communicate करते हो, ISP इस पे एक unique code देता है, जिसको हम DLCI number कहते है, DLCI number, that is data link connection identifier, ISP हर location को, जिसको connect करना चाहता है, उसे एक DLCI number देता है, that is called data link connection identifier, तो यहाँ पर भी ISP क्या करेगा, आपको एक DLCI number देगा हर location के लिए, मान लिए जे पहला location उसने दिया, 1 को 2 से connect करने के लिए, location 1 को, location 2 से connect करने के लिए, एक DLCI number दिया, जिसको 102 कहते हैं, उसने एक DLCI number दिया, जिसे मैंने 102 बोला, और दूसरा, location 2 को, location 2 को location 1 से connect करने के लिए, एक नमबर दिया, जिसे हम 201 के, देखिए, यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि मुझे यह define करना पड़ता है, आप location पर जाके define करोगे, कि मेरे location को कौन सा DLCI number मिला है, ISP ने location 1 को, यानि इस location को अगर आप लेना चाहते हैं, अगर मैं इस location से, इस location को connect करना चाहते हूँ, तो इसके लिए उसने एक number दिया, 102, और अगर उल्टा, location 2 को location 1 से connect करना चाहते हैं, तो इसके लिए एक number दिया, 201, मेरे क्याल से आपको clear हो गया होगा, अब अगर मैं बात करते हूँ, location 2 से location 3 के लिए, तो location 2 से location 3 को connect करने के लिए एक number दिया, उसने DLCI number दिया, 203, ठीक इसी तरह, location 3 को location 2 से connect करने के लिए, एक DLCI number दिया, that is 302, ठीक इसी तरह, ठीक इसी तरह, location 3 से location 1 को connect करने के लिए, एक DLCI number मिला है, वो DLCI number मिला आपको, location 3 से जब location 1 को connect कर रहे हैं, तो 301, और location 1 से 3 को connect कर रहे हैं, तो 103, तो दो DLCI number यहां के route पर भी मिले, location 1 को, location 3 से connect करने के लिए, आपने दिया 103, और location 3 को, location 1 से connect करने के लिए, एक DLCI number यहां, that is 301, तो ध्यान से देखिए, location 1 से हमें 2 DLCI number मिल रहे हैं, location 1 पे, 102, location 2 को connect करने के लिए, 103, location 3 को connect करने के लिए, तो अगर मैं यहां पर कहूं, location 1 पे, तो दो आपको number मिला, 102, और दूसरा मिला, 103, ठीक, इसी तरह अगर मैं location 2 की बात कर रहे हूं, तो location 2 पे मुझे एक DLCI number मिला, 201, और दूसरा मिला, 203, और location 3 पे अगर मैं बात कर रहे हूं, तो 301, और दूसरा मिला, 302, तो यह मेरे DLCI number मिल गए, तीनों location पे, यह मेरा ISP है, इस ISP के लिए, हम frame relay पे configure करेंगे, that is ISP, internet service provider पे जो हमारा frame relay cloud पे configure होगा, वो कैसे होगा, देखिए, configuration पे जाईए, serial 1, serial 1 पे अपका DLCI है, 102, किसलिए, router 1 को, router 2 से connect करने के लिए, और 103 है, router 1 को router 3 से connect करने के लिए, serial 1 पे ध्यान से देखिए, मैंने यहाँ पे serial 1 cloud से serial 1 को router के serial 0 by 0 से connect किया है, तो मैंने serial 1 पे यह दे दिया, अब serial 2 पे जाईए, serial 2 पे होगा 201, यह मेरा router 2 को router 1 से connect कर रहा है, और 203 यानि router 2, router 3 से connect हो रहा है, I think clear होगा आपको, अब serial 3 पर जाते हैं, यहाँ पर दो DLCI नंबर है, यानि router 3, router 1 से connect हो रहा है, और 302, यानि router 3, router 2 से connect हो रहा है, तो मेरे यह 3 DLCI नंबर आपको तीनो serial इंटरफेस पे 6 DLCI नंबर configure कर दिये गए, यानि आपको दे दिये गए, अब मैं इसका frame relay, यानि root define कर रही हूँ, मान लिजे, आप एक location से, दूसरे location से bus से जाते हैं, आपने मान लिजे कि पहाड़गंज से आननबर आप किसी एक bus से गए, तो वापस आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आननबर से पहाड़गंज वापस आएंगे, ठीक, इसी तरह यहाँ पर करेंगे, अगर मैं यहाँ पर आपसे कहूँ, कि router 1, router 2 पे जा रहा है, तो वापस आने के लिए router 2, router 1 पे आएगा, यही आपको root define करना है, यानि कैसे cycle complete होगी, तो सबसे पहले मैं location 1 लेती हूँ, location 1 लेने के लिए serial 1 से location connected है, तो मैंने लिया R1 से R2 पे जा रहा है, तो वापस कैसे आएगा, second location यानि serial 2 वापस आएगा R2 से, तो R1 से R2 पे गया, तो वापस आएंगे R2 से R1 पे, मेरा एक root define हो गया, यानि cycle complete हो गई, तो मैंने इसका path define कर दिया, इसी तरह अगर मैं यहाँ पे लूँ, location 1, location 3 पे जा रहा है, तो वापस आने के लिए location 3 से location 1 पे वापस आएंगे, तो मैंने R1 से R3 लिया, तो वापस आएंगे serial 3 से, यानि R3 से R1 पे, यहाँ पर भी cycle पूरा हो गया, तो मैंने इस path को add कर दिया, अब मेरा तीसरा path कौन सा बनता है, location 2 से location 3 पे जा रहे हैं, location 2 से जा रहे हैं, तो serial 2 ले लिया मैंने, और location 3 पे जा रहे हैं, यानि R2 से R3 ले लिया, यह मैंने path add कर दिया, यानि ISP पे अगर आप job कर रहे हैं, तो आपको यह configuration करनी पड़ेगी, मैंने cloud पर यानि ISP पे काम अपना कर लिया, अब normal, यह तो आपका configure हो गया, अब एक branch को पहले हम normal communicate कर वा ले, मैं आपको identify कर दूँ, कि यहाँ पर जो cloud है, यह as a switch काम कर रहा है, आप switching technique सीख रहे हैं, packet switching, switching technique है, तो ISP कैसे काम करेगा, as a switch काम करेगा, और switch से जितने भी host connected होते हैं, वो same network में होते हैं, तो यहाँ पर आपको location 1 पर मैंने IP दे दी 1001, location 2 पर मैंने IP दे दी 1002, और location 3 पर मैंने IP दे दी 1003, किस साइट पर, serial interface पर, क्योंकि यह हमारे cloud से connect हो रहा है, और cloud switch की तरह काम कर रहा है, अब मैं location 1 को completely define करने जा रही हूँ, यहाँ पर serial 0 पर देखिए 1001 आया है, तो यहाँ switch पर मैं IP ले लेती हूँ 20 की, यह location 2 पर मैं जो IP लोंगी, fast ethernet पर यह ले लेती हूँ 30 की, और location 3 पर ले लेती हूँ 40 की, और फिर router rip करके मैं अपनी branch proper communicate करवा लेती हूँ, तब हम काम करते हैं, location 1 पर आगे, सबसे पहले मैं IP डालूँगी proper, सबसे पहले मैं IP डालूँगी, serial 0 by 0 पर मुझे 1001 डालना है, और fast ethernet 0 by 0 पर 20 001 डालना है, और फिर router rip हम ले ले लेंगे, तो हमारा location 1 configure हो जाएगा, यह देखिए, अब मैंने interface serial 0 by 0 पर मैंने IP डाली, IP address 10.0.0.1 इसका subnet mask डाला, अब मैं fast ethernet पर IP डाल रही हूँ, interface fast ethernet 0 by 0 पर IP डाले, IP add 20 001, router rip करना आप अल्रेड़ी सीख गया है, तो इन दोनों को communicate करने के लिए, configuration mode पर आकर हम, router rip network 10.0.0.0 और network 20.0.0.0, एक branch मेरी configure हो गई, यह वाली branch, अब मैं दूसरे branch पर आते हूँ, यहाँ पर भी मैं आपको दिखा दूँ कि मैं serial 0 by 0 से connected हूँ, router के इस side, यहाँ पर 10.0.0.2 डालना है, और इस side आपका fast ethernet 0 by 0 है, जिस पर हम 30.0.0.1 डालेंगे, यह देखिए, interface serial 0 by 0 पर गए, यहाँ डालते हैं ip address 10.0.0.2 और इसका subnet mask डालेंगे, अब past ethernet पर आईपी डाल लेते हैं, past ethernet 0 by 0 पर आईपी डालेंगे, वाँ 20 लिया था, यहाँ 30 के आईपी लेंगे, इंटर आईपी इस configure हो गई हैं, अब हम exit करके, router rip करके इन्हें communicate करवा लेते हैं, तो यहाँ मेरी आईपी जाएगी 10 की, और दूसरा network जाएगा 30 का, अब मेरा location 2 भी communicate करेगा, मतलब proper com configure हो गया, अब हो गए सारे, अब मैं 3rd location पर आते हूँ, यहाँ पर serial 0 by 0 पर 10 003 डालेंगे, और past ethernet 0 by 0 पर 40 G की आईपी डालेंगे, यह देखिए, अब हम यहाँ डालेंगे इंटरफेस serial 0 by 0 पर, 10 की आईपी, और fast ethernet पर हम आईपी डालेंगे, अब router rift करके इन्हें भी configure कर लेते हैं, यहाँ मैंने 10 की आईपी डाली, और दूसरी आईपी हमारी जाएगी, 40 की, मेरा तीसरा लोकेशन भी configure हो गया, लेकिन यहाँ से अगर मैं 10.001 को ping करना चाहूँ, router से, तो यह अभी ping नहीं करेगा, क्योंकि बीच में कौन connected है, cloud ISP connected है, और मेरे router पे कोई information नहीं है, कि ISP ने कौन सा DLCI number दिया है, किस packet के थूँ यह communicate करेगा, अब यहाँ से आपके frame relay की configuration शुडू होती है, वो आप देखिए, यहाँ serial 0 by 0 हमारे ISP के side पे connected है, तो हम serial 0 by 0 पर frame relay configure करेंगे, चलिए देखते हैं, यहाँ पर आप डालेंगे interface, exit कर जाते हैं पहले, interface serial 0 by 0 पर जाते हैं, यहाँ पर सबसे पहली command आपकी होगी, इनकैपसुलेशन फ्रेम रेले, अब आपको इस location पर मैंने आपको दिखाया था, कि दो DLCI number मिले हुए है, 102 और 103, यह देखें, इस location पर 102, 103 मिले हुए, यह हम डालेंगे, यानि यहाँ आप डालेंगे frame relay, interface DLCI, पहला 102 मिला हुआ है, और दूसरा DLCI मिला हुआ है, 103, तो पहली command आपकी होई encapsulation frame relay, दूसरी command होई आपकी frame relay, interface DLCI 102 और 103, अब आपको map करना है कि 102 किसके लिए हो, और 103 किसके लिए, इसके लिए आपकी command जाएगी frame relay, map, IP, अब 102 को मैंने मैं configure कर रही हूँ, ध्यान से रेखिए 102 किस location को connect कर रहा है, second location को, और second location के CGOA interface यहाँ से connected ISP से वो 10.002 है, तो यहाँ आप IP डालेंगे, 10.0.0.2, उसके बाद उसका DLCI नमबर, और एक keyword डालेंगे broadcast ताकि land में यह communicate होना चाहिए, यह देखिए, अब ठीक इसी गरह में 103 को भी map कर देती हूँ, 10.003, IP ए third location की, और उसका DLCI नमबर है 103, यह देखिए, तो यह map हो गया, अब मैं आपको दिखाते हो second location पे, यह आपके तीन ही command चलानी आपको, encapsulation, frame relay, फिर DLCI नमबर, जो आपके interface पे मिला हुआ है, और तीसरा उसको map करना, कि वो DLCI नमबर किस IP से map हो रहा है, अब यही configuration में second location पे करूँगी, exit करके आप serial interface पर आजाईए, serial interface पर, encapsulation, frame relay, अब DLCI नमबर, frame relay, interface DLCI, यह second location है, second location पे जो आपको DLCI नमबर मिला था, वो T01, 203 मिला था, frame relay, map, IP, same देखिए, अगर आप second location पर बैठे हुए हैं, तो 201, 10,001 के लिए मिला हुआ है, तो यही चीज़ यहाँ पर map करेंगे हम, 10,001, का DLCI नमबर है, 201 और keyword broadcast, ठीक इसी तरह, 10,003, और उसका DLCI नमबर है, 203 broadcast, तीनों कमांड यहाँ भी चल गई, अब हम थर्ड वाले पे चलते हैं, configure mode पर आ जाईए, यहाँ से interface, serial 0 by 0 पे गए, अब यहाँ पर चलाईए, encapsulation, frame relay, frame relay, interface DLCI, यहाँ थर्ड लोकेशन पर है, इसका DLCI यह 301, और दूसरा है 302, फिर frame relay, map, IP, 301 किसके लिए है, 10.001 के लिए है, DLCI 301, and keyword broadcast, और ठीक इसी तरह, 10.002, जिसका DLCI यह 302, और broadcast, अब Ctrl Z करके, ping कर लेते हैं, यहाँ देखिए, जब मैंने पहले ping कर आया था, तो यह ping नहीं किया था, 0% success rate आई थी, अब दुबारा मैं आपको ping करके दिखाते हूं, उसी 10.001 को, और आपकी communication, 100% successful है, क्योंकि अब हम अपके ISP से, connect हो चुके हैं,